किचन बाथरूम की टाइल पर सालों से जमी गंदगी को आप सेकंडों में क्लीन कर सकते हैं। आज की वीडियो कुछ खास होने वाली है। अभी जो आप देख रहे हैं ना, बहुत ज़्यादा गंदगी है। देखिए यहाँ पे इस तरीके से हो रही है जैसे गुटखा पान के दाग फेंक दिए हों मैं। देखिए बहुत ज़्यादा गंदी है। देखिए चाहे कितनी भी गंदी हो, इससे भी ज़्यादा गंदी हो, आप उसे क्लीन कर सकते हैं। आज की वीडियो में एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिसको यूज करने के बाद में टाइल पर शाइनिंग आ जाएगी। टाइल पर अगर शाइनिंग चाहते हैं जीवन भर हमेशा कभी टाइल ख़राब ही ना हो, तो इस वीडियो को पूरा देखते रहना है। गजब की ये वीडियो होने वाली है। यहाँ पे दाग देख रहे हैं ना, बहुत ज़्यादा। इसको टाइल को हम ऐसे करेंगे जैसे बिल्कुल आज ही नया लगवाया हो। Surendra kitchen vlogs YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके रखें। ऐसी ऐसी यूज़फुल टिप्स आपको आगे भी मिलती रहेगी। यहाँ पे थोड़ा सा हार्पिक मैंने ले लिया एक रीयूज़ कटोरी में। यहाँ पे जो क्लीनर देख रहे हैं ना, यही इसमें खास है, ठीक है। अब आप ये मत सोचना कि हार्पिक से भी ये तो क्लीन हो जाता, लेकिन ये जो मैंने क्लीनर डाला है ना, इससे क्या होगा कि टाइल पर जरा सा भी डिफेक्ट नहीं आ सकता ज़िंदगी में भी। हार्पिक के अंदर इस क्लीनर को मिलाने से क्या होगा कि टाइल ऐसे चमकेगी शीशे की तरह। शाइनिंग लाना, परफ्यूमेड क्लीनर है ये दोस्तों, ये वाइट क्लीनर है। इसको मैं बताऊंगा आपको कहाँ से लाना है। हार्पिक को हर इंसान जानता है, इसीलिए मैंने हार्पिक में ये एक ढक्कन वाइट क्लीनर को मिलाया है। ये क्या करेगा कि इस गंदगी को आसानी से फुला देगा ये। तो यहाँ पे देखिए करना क्या है, सबसे पहले टाइल को गीला कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए स्क्रब पे मैंने थोड़ा सा डाला है, हल्का सा, नीचे नहीं डाला है, केवल स्क्रब के ऊपर ही डाला है। अभी देख रहे हैं ना, लगाते ही बिल्कुल ऐसे छूट रहा है दाग, बिल्कुल हल्की सी मेहनत करने से ही। देखिए बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, हल्के हाथों से ही गंदगी छूट जाएगी। धूल है, मिट्टी है, चिपचिपे जैसे दाग हैं, गुटखा पान के दाग किसी ने फेंक दिए हैं, उसको भी आप आसानी से छुटा सकते हैं। देखिए टाइल को ऐसा करेंगे जैसे बिल्कुल आज ही नया लगवाया हो। वीडियो को कहीं से भी कट ना करें, पूरा वीडियो को एंड तक देखें, बहुत ही खास ये वीडियो है। देखिए इस तरीके से कोई भी स्क्रब, कोई भी जूना या पोछा वगैरह कुछ भी आप ले सकते हैं, खाली स्टील का जूना छोड़ करके इस तरीके से रगड़ना है। देखिए ये परफ्यूमेड क्लीनर है जो मैंने हार्पिक के अंदर डाला है। ये शाइनिंग लाता है टाइल पर, बिल्कुल ऐसे चमकेगा शीशे की तरह। तो ये वाइट क्लीनर है, देख सकते हैं क्लीन हमारा टाइल है, वाइट क्लीनर है। स्क्रीनशॉट मैं दे दूंगा, यहाँ पे दिखा दूंगा वीडियो में ही। इसको ले आएँ आप और ला के रख लें, टाइल पर कभी भी यूज करें। परफ्यूमेड क्लीनर है, यहाँ तक कि कीड़े मकोड़े भी इससे दूर रहते हैं, इसीलिए मैंने इसको यूज किया हार्पिक के अंदर डाल करके। देख सकते हैं टॉयलेट, बाथरूम, किचन कहीं पे भी आप इसको यूज कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और भी जानकारी के लिए। Thank you.